नमस्कार, MH1 के धूप छांव प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मैं हूं manoj raghuvansi। आज हमारे मेहमान हैं भारतीय जनता party के राष्ट्रीय नेता श्री shanta kumar। आप सब उनको पहचानते हैं और आपने उनके विचार सुने भी हैं, लेकिन कुछ हमारे मन में शंकाएं हैं जिनको कि हम उनसे दूर करना चाहते हैं बात करके। shanta kumar जी, भारतीय जनता party ने अपने बारे में बहुत साल से एक डींग मारी हुई है कि हम party विद डिफरेंस हैं। क्या आप सोचते हैं कि वास्तव में ये डींग मारी है कि इसमें सच्चाई है?
देखिए, डींग बिल्कुल नहीं मारी। बहुत सोच समझकर बहुत पहले हमने एक संकल्प लिया था और यह संकल्प राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक गुरु गोलवलकर जी की आशीर्वाद से लिया था। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे। देश की परिस्थिति को देखकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जब मंत्रिमंडल से अलग हुए तो उनको लगा इस देश में इस देश की जड़ों के साथ जुड़ा हुआ कोई राजनीतिक संगठन चाहिए। वे गुरु गोलवलकर जी के पास गए कि बहुत व्यापक मजबूत संगठन संघ है, आप राजनीति में आओ। उनका देखिए, हम तो राजनीति में नहीं आएंगे, लेकिन हम इस आवश्यकता को समझते हैं, हम आपको आशीर्वाद देंगे। पूजनीय गुरु जी ने आशीर्वाद दिया और उस वक्त राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जो लोग निकले, निर्णय ये किया एक अलग नई राजनीतिक दल जो इस देश की संस्कृति जड़ों से जुड़ी हुई हो और party विद ए डिफरेंस हो। तो हमने संकल्प किया है देशभक्ति मातृभूमि के प्रति एक जबरदस्त आराधना के साथ लेकर
संकल्प किया था, संकल्प किया था। हमारा सवाल ये है,
किया है, मेरी बात किया है। समय के साथ जब सत्ता की राजनीति हम आए तो पूरी राजनीति का जो अवमूल्यन आज देश में हुआ है, राजनीति पटरी से उतर गई है, अवमूल्यन है, राजनीति का भ्रष्टीकरण हो गया, व्यापारीकरण हो गया। देश का दुर्भाग्य है कि देश की राजनीति ऐसी आ गई। तो ये जो प्रदूषण राजनीति के अवमूल्यन का फैला, इसके कुछ छींटे हम पर भी पड़े हैं, मैं स्वीकार करता हूं, लेकिन आज भी हम एक सीमा तक party विद डिफरेंस है। देश में जितना भी राजनीतिक अवमूल्यन है उसमें फिर से देश को अच्छा सरकार देने के लिए फिर से इस भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए अगर सबसे ज़्यादा क्षमता है तो केवल भारतीय जनता party में।
तो आप shanta kumar जी ये स्वीकार कर रहे हैं कि जो देश की राजनीति में गंदगी है वो आपके अंदर भी आई है। तो हमारा सवाल ये है कि ठीक है, आप तो एक कंपैरेटिव बात कर रहे हैं ना कि बाकियों से हम ज़्यादा अच्छे हैं और हम सरकार चलाएंगे तो बाकियों से ज़्यादा अच्छी चलाएंगे, ये तो एक अभी हाइपोथेटिकल मतलब भविष्य के गर्भ में छिपी बात है। हमारा सवाल ये है कि आप क्या कबूल करेंगे लोगों के सामने, कन्फेशन क्या करेंगे कि आपके अंदर क्या-क्या गंदगी आई है जो आप स्वीकार कर रहे हैं कि हमारे अंदर आई है?
कोई गंदगी नहीं आई है, प्रदूषण के कुछ छींटे हम पर पड़े हैं, लेकिन आज भी हम बाकियों से बहुत अच्छे हैं।
क्या क्या मतलब
देखिए, मैं एक मिसाल देता हूं आपको। पिछले दिनों bjp रूल्ड स्टेट्स के मुख्यमंत्रियों की कॉन्फ्रेंस हुई थी, मैं भी उसमें था। हमने जो रेजोल्यूशन किया है, तीन बातें की। हमने कहा देश में भयंकर भ्रष्टाचार है, बहुत बड़ा संकट है देश में, इस भ्रष्टाचार के खिलाफ हम लड़ेंगे। और देखिए तीसरी बात हमने कही, इस भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने से पहले हम आत्मनिरीक्षण करेंगे। और चौथी बात कही, we rededicate our self to make India corruption free country. इतना साहस केवल हमारी party में था। हमने स्वीकार किया कि रीडेडिकेट करते, हमने स्वीकार किया हम आत्मनिरीक्षण करेंगे। हमने स्थान स्थान पर आत्मनिरीक्षण किया है और आज प्रदेशों में हमारी जो सरकारें चल रही हैं, सबसे बढ़िया गवर्नेंस है तो हमारी सरकारों में है, सब अधिक से अधिक ईमानदारी है तो हमारी सरकारों में है। लेकिन मैं ये मान रहा हूं कहीं कहीं कमी आई है। अगर मैं अगर मैं स्वीकार नहीं करूंगा तो मैं सुधार नहीं कर पाऊंगा।
कमियों का आप, कमियों का बता तो रहे नहीं हैं आप हमें, लेकिन आप पब्लिक के सामने खोल के बताइए ना कि कमियां क्या-क्या हैं आपके अंदर।
मैं कह रहा हूं कि जो राजनीतिक प्रदूषण है उसके कुछ छींटे हम पर भी पड़े हैं, हम सावधान हैं, उनको दूर करने की कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, अब जैसे अब आप कह रहे हैं कि करप्शन फ्री, अगर हम उदाहरण लें कि देखिए उत्तराखंड में चुनाव हुआ, आप हार गए, जबकि जनरल खंडूरी जो उस वक्त के मुख्यमंत्री थे उन्होंने बिल्कुल मतलब जो उस समय का पब्लिक मूड था कि भाई एक जन लोकपाल बिल होना चाहिए, उन्होंने बिल्कुल लोकायुक्त दिया, बिल्कुल एकदम जो उस समय का मूड था उसके मुताबिक बनाया। अच्छा, आपके यहाँ धूमल साहब मुख्यमंत्री थे हिमाचल में, उनके खिलाफ किसको प्रोजेक्ट किया congress party ने? एक ऐसे व्यक्ति को, वीरभद्र सिंह को प्रोजेक्ट किया जिनको कि केंद्र से मंत्री पद छोड़ना पड़ गया था करप्शन की वजह से, और केंद्र की सरकार के ऊपर, congress party के ऊपर इतने सारे आरोप लगे थे करप्शन के। आप उत्तराखंड में हार गए, आप हिमाचल में हार गए, कर्नाटका में चुनाव होने वाला है या हारने वाले हैं, झारखंड में आपकी सरकार मतलब नहीं रही, मतलब, मतलब हम कैसे मान लें कि करप्शन का आपका जो मुद्दा है वो पब्लिक स्वीकार कर रही है?
मैंने इसीलिए स्वीकार किया है कि कमियां आई हैं, कुछ छींटे हम पर पड़े हैं, हमने इस बात को स्वीकार किया है, आत्मनिरीक्षण कर रहे हैं, हम उसको ठीक करेंगे। लेकिन आज भी हमारी party बाकियों के इस दिशा में, अब देखिए ना Delhi में क्या करप्शन है, मंत्री तिहाड़ जेल में रोज कोई ना कोई घपला, उस मुकाबले पर जो पूरे देश की राजनीति का अवमूल्यन है, उस मुकाबले पर हम में आज अधिक पोटेंशियल है, हम अच्छे हैं। और सबसे बड़ी अच्छाई हमारी क्या, हमने आत्मनिरीक्षण की बात स्वीकार की है, हमने अपनी कमियों को स्वीकार कर लिया है।
लेकिन ये, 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 ये सब, ये सब पार्टीज, ये सब पार्टीज कहती हैं, देखिए सब पार्टीज कहती हैं हम चिंतन कर रहे हैं, चिंतन बैठक।
मेरा इस देखिए इस बारे में नहीं, किसी, किसी और party ने, किसी और party ने ये प्रस्ताव पास करने का साहस नहीं किया जो हमने किया। तो मेरा आपसे ये कहना है, मैं स्वीकार करता हूँ, स्वीकार करता हूँ कमियां आई हैं, हम उनके बारे में सजग हैं, पोटेंशियल हम में है, क्षमता हम में है, इस देश को बढ़िया गवर्नेंस देने की हम कोशिश कर रहे हैं, हम बहुत जल्दी उन कमियों को दूर करेंगे।
देखिए हम Delhi में बैठे हैं इस समय, आप क्योंकि राज्यसभा में हैं, आपका एक घर Delhi में है, अशोक रोड 23 नंबर, हम आपके घर में बैठ के बात कर रहे हैं। Delhi में आपकी सरकार, मतलब उन्नीस सौ तिरानवे में मदन लाल खुराना को सरकार मिली, उसके बाद अच्छा, अंदर खाने तय भी ये हुआ था लीडरशिप से, party लीडरशिप से कि ठीक है भाई जब हवाला वाले विषय से आप बाहर आ जाएंगे तो आपको दोबारा मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा। वो वादा पूरा नहीं हुआ और उसके बाद शीला जी चुनाव जीती, अट्ठानवे का जीती, 2003 का जीती, 2008 का जीती। मतलब आप कोई, आपके पास कोई फॉर्मूला ही नहीं है Delhi में चुनाव जीतने का। मतलब जो एक आदमी था जो Delhi में जीत रहा था, उसके बाद आपका फॉर्मूला ही नहीं निकला आपके पास चुनाव जीतने का।
मैं स्वीकार कर रहा हूं कि कहीं-कहीं कमी आई है, इसी कारण हम चुनाव नहीं जीत पाए। लेकिन जहां Delhi है, जहां उत्तराखंड है, वहां मध्य प्रदेश भी है, वहां गुजरात भी है, जहां पर हमने इतनी बढ़िया, हमारी लोगों ने इतना बढ़िया शासन दिया है कि जिसकी चर्चा पूरे विश्व में हो रही है। तो मैंने स्वीकार कर लिया कि कमियां आई हैं, हम सजग हैं, हम उन कमियों को दूर करेंगे, क्योंकि हम, हमने जो संकल्प किया है उस संकल्प को पूरा करने की तमन्ना, लालसा हम सबके दिल में।
लेकिन party विद डिफरेंस में एक बात जो थोड़ी सी अटपटी लगती है, मतलब मैं तो बल्कि कहता हूं कि bjp है, party विद डिफरेंस है, मैं तो कहता हूं। कैसे है, जैसे communist party of India Marxist CPIM, चाहे उसने जब वीपी सिंह की सरकार को आपने भी अपनी नवासी सीट से सपोर्ट किया था और कम्युनिस्ट ने भी बाहर से सपोर्ट किया था, दोनों ने बाहर से सपोर्ट किया था, और वीपी सिंह प्रधानमंत्री बन गए नवासी में, 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को। लेकिन जब कम्युनिस्ट सपोर्ट करते हैं, चाहे वो यूपीए को सपोर्ट करें, यूपीए वन को सपोर्ट करें, उन्होंने करा उन्होंने, कम्युनिस्ट जब सपोर्ट करते हैं तो कहते हैं देखिए साहब एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम होगा और हम अपना एजेंडा नहीं छोड़ेंगे, हम अपनी आइडियोलॉजी नहीं छोड़ेंगे। लेकिन आप जब एनडीए की सरकार बनाते हैं, चाहे वो अट्ठानवे की बनाते हैं, चाहे निन्यानवे की बनाते हैं, जब आप एनडीए की सरकार बनाते हैं केंद्र में, तो आप कहते हैं भैया हमारा कोई मतलब हम भगवान राम को छोड़ने को तैयार हैं, हम यूनिफॉर्म सिविल कोड को छोड़ने को तैयार हैं, हम आर्टिकल 370 को छोड़ने को तैयार हैं, हम अपने सारे मुद्दे छोड़ने को तैयार, हमारा कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे हमारा कोई आग्रह नहीं। मतलब नाटक होता है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का, लेकिन वास्तव में तो आप अपनी मूल बात तो छोड़ ही देते हैं ना।
देखिए, देश के हित में उस समय जो आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व में निर्णय हुआ, बहुत बड़ा राष्ट्रीय हित का निर्णय था, क्योंकि देश को ज़रूरत थी एक अच्छे विकल्प की। और ये बात कही जा रही थी कि congress का विकल्प कोई है ही नहीं, और congress का विकल्प कोई एक party थी नहीं। तो उस समय ये देश की ज़रूरत थी कि कुछ पार्टियाँ मिलकर ये बताएँ कि विकल्प है, और अटल जी के नेतृत्व में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाकर देश को नेतृत्व दिया। बहुत बढ़िया सरकार उन पाँच सालों के अंदर दी। ये उसका एक विधायक, एक पॉजिटिव पक्ष भी है।
छह साल, छह साल
और हाँ, तो छह साल बहुत बढ़िया सरकार हमने दी। और देखिए उसमें ये है, हमने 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 राम छोड़ा नहीं, हमने अपने बुनियादी बातों को छोड़ा नहीं, लेकिन हमने कहा कि नहीं नहीं छोड़ा नहीं, हमने कहा कि वो उनके प्रति हमारी कमिटमेंट है, लेकिन इस बार इस चुनाव के अंदर सबको मिलकर चलना है, तो सबको मिलकर चलना है तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम हमने बनाया।
लेकिन अगर आप बढ़िया सरकार दी तो फिर आपकी सरकार, आप 2004 में क्यों हारे, 2009 में क्यों हारे? अगर आप छोड़ा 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 छोड़ा,
और मैं समझता हूं देश के हित में वो फैसला था और बहुत बढ़िया काम करके दिखाया। एक तो ये किया कि उनका विकल्प है, congress का विकल्प है, उनसे बढ़िया विकल्प है, महँगाई रोकी जा सकती है, कुछ नया किया जा सकता है। और इस पांच साल की सरकार में जो स्कैम हुए, मंत्री अंदर गए, इस किस्म की कोई बात उन छह साल के अंदर नहीं थी। तो उसका ये जो पक्ष है, ये उज्जवल पक्ष है। तो उस समय जब मैं, जब मुझे और आपको इकट्ठे चलना है तो कुछ बातें आपकी मुझे माननी पड़ेगी, कुछ बातें मेरी आपको माननी पड़ेंगी, इकट्ठे चलना होगा तो सहमति बनानी होगी। सहमति वही नहीं है जो मैं चाहता हूं, सहमति वही नहीं होगी जो आप चाहते हैं। तो उस समय का वो निर्णय इस दृष्टि से देश का हित सामने रख करके किया गया।
लेकिन सहमति तो आपकी अपनी party के अंदर ही नहीं बन पाती ना। देखिए एक सिरे, जैसे मान लीजिए 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे आडवाणी जी दुखी थे, मुरली मनोहर जोशी खुश थे, उमा भारती प्रसन्न थी तो अरुण जेटली नाराज थे। तो मतलब आपके यहाँ तो बिल्कुल ही एक्सट्रीम वो है ना मत है, मतलब जो आप कह सहमति आप ही के अंदर एक्सट्रीम व्यूज हैं बिल्कुल। मतलब
हमारी party में इंटरनल डेमोक्रेसी है, हम सब सोचते हैं, अपने दिमागों को ताला लगा करके दस जनपद पर नहीं रखा हुआ। congress party नहीं है, इससे बड़ा दिवालियापन क्या हो सकता। हिंदुस्तान की सबसे पुरानी party, कितने विद्वान अच्छे लोग उस party के अंदर हैं, लेकिन एक परिवार का व्यक्ति वही प्रधानमंत्री बनेगा, तो उससे हमारा मुकाबला मत करिए। मैं congress को party नहीं मानता। congress एक वंश की गुलाम मानसिक दासता के अंदर फंसे हुए लोग हैं, और ये इक्कीसवीं सदी का बहुत बड़ा अजूबा है। अरे भाई, तुम में कोई और नहीं है जो प्रधानमंत्री बन सकता हो, तो उसका हमारा कोई मुकाबला नहीं। वो एक परिवार की party है, हम जनता की party है, कार्यकर्ताओं की party है, हम सब सोचते हैं, सोचते हो तो मतभेद होगा, मतभेद होगा तो उसको निपटाने की कोशिश करेंगे।
लेकिन देखिए, वोट तो पब्लिक को देना है और पब्लिक आपकी ये बात भी सुन रही है और पब्लिक ने आपकी बात 2004 में भी सुनी और 2009 में भी सुनी और उसके बावजूद आपकी एक सौ बयासी सीट थी जो मतलब अट्ठानवे में आपकी एक सौ बयासी सीट थी, निन्यानवे में आपकी एक सौ बयासी की एक सौ बयासी रह गई। अटल बिहारी वाजपेयी की एबल लीडरशिप में आपकी सीट एक सौ बयासी से एक सौ बयासी रह गई और निन्यानवे के बाद आपका क्या हाल हुआ? 2004 में आप घट के एक सौ अड़तीस आ गए, 2009 में आप घट के 116 आ गए। तो अगर जो बात आप कह रहे हैं वो बात लोगों को जंच जाती तो आप हारते क्यों? आप तो जीतते उल्टा।
देखिए, हार और जीत का एक कारण नहीं होता, हार और जीत के कई कारण रहते हैं। तो अलग-अलग कारण होते हैं, कभी को कारण बढ़ जाता है, कभी को घट जाता है। वो एक अलग भारत के चुनाव का तंत्र एक ऐसा गोरख धंधा है जिसमें कौन सी चीज़ कब किसको जिता देगी, कौन सी चीज़ कब किसको हरा देगी, कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन कुल मिलाकर के मैं ये समझता हूँ कि भारतीय जनता party कार्यकर्ताओं की party है, आम लोगों की party है, कोई भी वहाँ अध्यक्ष बन सकता है, किसी परिवार की party नहीं है। इसलिए अलग-अलग ढंग से जब हम सोचते हैं तो कुछ मतभेद सोचने में हो सकता है, वो स्वाभाविक है।
देखिए, अभी तो मैं कंफ्यूज्ड हूँ, मतलब मैं एक नागरिक भी हूँ, वोटर भी हूँ और एक पत्रकार भी हूँ। अब मैं आपको जब देखता हूँ तो मुझे समझ ही नहीं आता कि आप वास्तव में क्या हैं, क्योंकि मतलब एक तरफ मुझे दिखाई देता है कि आप बात कर रहे हैं, मतलब आप ही के कुछ नेता बात कर रहे हैं कि बिल्कुल ही प्रखर हिंदुत्व, आगे चल के अगला चुनाव हम अगले 2014 में या जो भी चुनाव होगा, मतलब प्रखर हिंदुत्व का हमारा नारा होगा। एक तरफ आपके नेता कहते हैं कि नहीं साहब, हम तो केवल डेवलपमेंट की बात करेंगे, जैसे नरेंद्र मोदी ने कहा। हमें समझ ही नहीं आता कि आप पब्लिक को जो मैसेज दे रहे हैं, जब वो खुद ही कंफ्यूजिंग मैसेज है तो पब्लिक कंफ्यूज काहे नहीं होगी आपको लेके कि आप क्या हैं। पब्लिक ही को नहीं समझ में आ रहा कि आप क्या हैं।
नहीं नहीं, देखिए, कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब हिंदुत्व शब्द का अर्थ गलत समझा जा रहा है। हिंदुत्व और भारतीयत्व में कोई अंतर नहीं, ये देश का दुर्भाग्य है। देखिए, आज से लगभग सौ साल पहले स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में खड़े होकर के कहा, I am the proudest Hindu ever born. किसी ने कम्युनल नहीं कहा उनको। हिंदुत्व की बात उन्होंने कही तो दुनिया उनके चरणों में झुक गई। हिंदुत्व भारतीयत्व एक है। जब मैं कहता हूं मेरे देश में कोई गरीब ना रहे, मैं देश की गरीबी को दूर करना चाहता हूं, मेरी मातृभूमि गरीबी के कलंक से मुक्त हो जाए, इसमें हिंदुत्व है, इसमें मातृभूमि की पूजा है। स्वामी विवेकानंद ने क्या कहा था? भारत के लोगों, पचास साल तक देवी देवताओं को भूल जाओ, इस देश के गांव का गरीब तुम्हारा सबसे बड़ा देवता है।